स्वागत है दोस्तों Imperial Technical इस यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो से मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन सीरीज़ लेके आ रहा हूँ जो आपके डेली रूटीन लाइफ में बहुत काम आने वाली है। अब ये सीरीज में है क्या, एक्चुअली मैं आपको बता दूं, जब से मोबाइल और इंटरनेट का दौर बढ़ा है कि बहुत सारी घटनाएं, बहुत सारे स्कैम, बहुत सारे फ्रॉड हमारे साथ हो रहे हैं। अगर आपके साथ नहीं हुआ हो तो देखिएगा आपकी किसी न किसी पहचान वाले के साथ ज़रूर हुआ होगा। तो ऐसी बहुत सारी घटनाएं हैं, बहुत सारे तथ्य हैं जो डेली रूटीन लाइफ में हम हर दिन सुनते आ रहे हैं। तो इससे हम कैसे बचें, हम कैसे अवेयर रहें, इस टॉपिक को लेके मैं आप लोगों के लिए ये सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। दोस्तों अपेक्षा करूँगा कि इस सीरीज़ में आने वाले सभी वीडियो आप लोग ज़रूर देखेंगे। तो आज का जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल है। ऐसा अक्सर होता है कि आजकल ऑनलाइन पेमेंट का ज़माना आ चुका है और हम लोग अपने मोबाइल से पेमेंट करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, हम पेमेंट करते करते किसी गलत व्यक्ति को पेमेंट कर देते हो। काफ़ी सारे देखना आपके आसपास तो कोई ना कोई ऐसा मिलेगा ही जिसके साथ ये हो चुका है कि उसने किसी अन्य को पेमेंट करना था और वो पेमेंट किसी और को चला जाता है। ऐसे कंडीशन में पेमेंट अगर बढ़ा है और वो जिसको आपने पेमेंट ट्रांसफ़र किया है वो देने से मना कर दे तो फिर क्या करना। तो चलो मैं आज आपको कुछ टिप्स बता रहा हूँ जिसके माध्यम से आप किसी को गलती से अगर आप पेमेंट कर देते हैं तो उसे पेमेंट को वापस कर सकते हैं या वापस ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप एक काम करिए, जिसको आपने पेमेंट किया है उससे एक बार कांटेक्ट करिए, क्योंकि आपने उस यूपीआई नंबर या मोबाइल नंबर पे किया होगा, उस पे आप कॉल करके उससे बात करिए। अगर वो कहता है कि चलो ठीक है, हाँ आया है तो मैं आपका रिटर्न कर देता हूँ, तो ठीक है, आप कोई बात नहीं। लेकिन अगर वो मना कर दे तो अब आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले तो आप एक काम करिएगा, ये जो मैं आपको नीचे नंबर दे रहा हूँ इस नंबर पे आप कॉल करिए एंड अपनी शिकायत दर्ज कराने से हो सकता है उस नंबर से आपका काम हो जाए। अगर उस नंबर से कॉल करने के बाद भी आपका कोई काम नहीं हुआ तो सबसे पहले तो आप अपने बैंक मैनेजर से जाके मिलिए और बैंक मैनेजर जो है वो आपकी इस मामले में हंड्रेड परसेंट सहायता करेगा और आपका पेमेंट वापस भी आ जाएगा, क्योंकि बैंक के अधिकार क्षेत्र में आता है कि आपका वो जो पेमेंट है वो आपको रिटर्न कराया जाए, क्योंकि आपने वो गलती से किया है। अगर बैंक मैनेजर भी आपकी इसमें कोई हेल्प नहीं कर तो अब क्या करेंगे? तो चलो मैं आज आपको उसका एक सोल्यूशन बताता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। इस सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है।
तो दोस्तों, इस वेबसाइट का नाम है N P C I dot O R G dot in. तो सबसे पहले आपको इस साइट पे आ जाना है। यहाँ आने के बाद आपको सीधे जाना है व्हाट वी डू, इस ऑप्शन पे जाना है। व्हाट वी डू पे जाने के बाद यूपीआई ये कमांड चुनना है। यूपीआई कमांड चुनने के बाद आपको सीधे यहाँ पे आना है डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म, इस वाले कमांड पे आ जाना है। इस कमांड पे आने के बाद आपको एक पेज ओपन होगा आपके सामने। इसमें आप देख सकते हैं कंप्लेंट लिखा हुआ है। इस कंप्लेंट बॉक्स में आ जाना है। यहाँ पे कंप्लेंट में कई सारे आप कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं। तो सबसे पहला ट्रांजेक्शन, क्योंकि हमारे साथ गलत ट्रांजेक्शन हुआ है तो हम ट्रांजेक्शन इस कमांड पे क्लिक करेंगे। ट्रांजेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन। तो यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन दिया है पर्सन टू पर्सन या पर्सन टू मर्चेंट, मतलब किसी व्यक्ति को हुआ या किसी बिजनेस पर्सन को हुआ है। तो अगर किसी बिजनेस में हमने किया है तो मर्चेंट करेंगे, या फिर आप सिंपल पर्सन टू पर्सन पे आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद इशू, आपका प्रॉब्लम क्या है, मतलब क्या हुआ है एक्चुअल में। तो हमारा हुआ है कि हमने गलती से किसी अन्य को पेमेंट कर दिया है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं incorrectly transfer to other another account, मतलब हमने गलती से इनकरेक्टली किसी अन्य को ट्रांसफ़र कर दिया, किसी अन्य के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया है, वो ले लेना है आपको। फिर आपसे आपको एक कमेंट लिखना होगा, जो भी आपकी शिकायत है तो आप बोल सकते हैं कि ऐसे ऐसा ऐसा हुआ। और जो आपने जो भी ट्रांजेक्शन किया है उसका ट्रांजेक्शन आईडी आपके पास होता है, वो ट्रांजेक्शन आईडी यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद बैंक का नाम डालना है, जिस बैंक के थ्रू आपने किया है, आपका जिस बैंक में अकाउंट है उस बैंक का नाम आप यहाँ से लेंगे, ये पूरी यहाँ बैंकों की लिस्ट आ जाएगी। वहाँ पे आपको वर्चुअल परमानेंट एड्रेस भी दिया मिलेगा, जिसको हम वीपीए बोलते हैं। आप वो ट्रांजेक्शन्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। कितना अमाउंट ट्रांसफ़र हुआ है वो आपको यहाँ पे पुटअप करना है। देन डेट ऑफ ट्रांजेक्शन, आपका email ID, registered mobile number, और वो जो आपने ट्रांजेक्शन्स किया था उसका एक स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे चूज फाइल में जाके उसको आपको सिंपल अपलोड कर देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये एक सिंपल और सरल प्रोसेस है। इस प्रोसेस से भी आप अपना जो ट्रांजेक्शन है, जो गलती से किसी के अकाउंट में चला गया है, उसे आप रिटर्न करवा सकते हैं। तो दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, thank you so much.